हे एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Google Adsense के पिन के बारे में, जो कि मेरे पास आ चुका है और ये कब मिलता है, क्यों मिलता है, ये इसका इम्पोर्टेंस क्या है, वो सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। बेसिकली ये यूट्यूब के जब आप अपना AdSense अकाउंट है यूट्यूब से लिंक करते हो या आप अपनी वेबसाइट से लिंक करते हो, उस पर 10 यूएस डॉलर, जब आप 10 यूएस डॉलर कमा लेते हो तो उसके बाद में आपका एड्रेस वेरीफाई करने के लिए आपके एड्रेस पर गूगल ये भेजता है ये पिन नंबर। इसके अंदर पिन नंबर होते हैं, तो इसको मैं अनबॉक्स करके दिखाता हूँ आप सभी को। तो यहाँ पर कुछ साइड एजेस दे, दे रखे हैं, तो यहाँ से आपको कट कर लेना है, है ना। तो यहाँ से साइड एजेस से मैं इसको कट करता हूँ और यहाँ पर देखता हूँ पिन कैसे हैं, कितने नंबर के पिन हैं, आप सभी को भी मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ से इसको ऐसे कट कर लेना है, जो कि मैंने कर लिया है। इसके बाद में फिर से यहाँ पर इसको यहाँ से ऐसे मोड़ के इसको कट कर लेता हूँ, जो कि मैं फटाफट कर लेता हूँ इसको भी, ठीक है। इसके बाद में इसको भी कर लिया है मैंने। तो चारों तरफ से मैंने यहाँ पर काट लिया है। काटने के बाद में आपको कुछ इस तरीके का खोल कर देख लेना है। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से खोल कर देख लिया है, जो कि यहाँ पर है मेरा पिन नंबर। तो ये कुछ इस तरीके का पिन नंबर है। तो ये आप देख सकते हैं, उल्टा दिख रहा है बिकॉज मैंने फ्रंट कैमरा चालू कर रखा है, ठीक है। तो ये छः नंबर का पिन है, तो इसको आपको अपने Google Adsense अकाउंट के अंदर एंटर करना होता है, तब जाकर आपका अकाउंट वेरीफाई होता है। तो अब हम भी मतलब पैसे लेने के लिए एलिजिबल हैं। और ये पिन इतना इम्पोर्टेंट होता है कि अगर ये पिन आप वेरीफाई नहीं करोगे तो आपका पूरा पेमेंट अटक जाएगा। तो यूट्यूब से जो आपकी अर्निंग्स आ रही है उनको लेने के लिए ये पिन बहुत ज़रूरी होता है। इसके बाद में अब एंटर करके भी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप पिन को वेरीफाई कर सकते हैं वेबसाइट पर। तो वेबसाइट भी मैं ओपन करके दिखाऊंगा आप सभी को। और
सो गाइज़ ये है हमारा AdSense का पिन और ये है हमारा फ़ोन। तो सबसे पहले हम इसके अंदर गूगल क्रोम ओपन कर लेते हैं। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद में हम इसके अंदर Google Adsense का AdSense लॉगिन ओपन करते हैं। तो यहाँ पर AdSense लॉगिन मैं करता हूँ सर्च। तो AdSense लॉगिन मैंने यहाँ पर कर लेता हूँ, ठीक है। AdSense लॉगिन करने के बाद में जो फर्स्ट वेबसाइट आएगी वो उसी पर क्लिक कर लेना आपको। यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी और उसके बाद में पासवर्ड डालकर एंटर कर लेने हैं। तो मैं अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर अपने AdSense अकाउंट के अंदर लॉगिन कर लिया है। तो ये है मेरा AdSense अकाउंट। इसके अंदर यहाँ पर ये देखो यूट्यूब पेमेंट के कुछ सारी चीज़ें आ रखी है, है ना। तो अभी यहाँ पर जीरो जीरो दिखा रहा है मेरा सारा, है ना। वो तो खैर अलग बात है बिकॉज़ बारह तारीख को पेमेंट लोड होता है और बारह तारीख को पेमेंट यहाँ पर रिफ्लेक्ट होता है। तो सबसे पहले यहाँ पर मुझे इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देख लीजिएगा बहुत सारी चीज़ें आ रखी है, बट यहाँ पर नीचे नीचे आपको देखना को मिल रहा होगा, यहाँ पर ये देखो यहाँ पर देखने को मिल रहा है वेरीफाई योर बिलिंग एड्रेस। तो यहाँ पर आपको सिंपली वेरीफाई पर क्लिक करना है। वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद में आपको ये एक न्यू इंटरफेस पर लेकर जाएगा, जहाँ पर आपको अपनी आइडेंटिटी वेरिफिकेशन के यहाँ पर देखो आपने आधार कार्ड पहले अपलोड कर ही दिया था, उसके बाद में सिक्स डिजिट का जो पिन वेरिफिकेशन है, जो पिन नंबर है यहाँ पर डाल देना है। मेरे पास ये सिक्स डिजिट का ये पिन नंबर है, तो ये पिन नंबर है आठ सौ बाईस तीन सौ सत्ताईस, ये मेरे को एंटर कर देना है। तो यहाँ पर आठ सौ बाईस और तीन सौ सत्ताईस, थ्री टू सेवन, तो ये पिन नंबर है। इसको लिखने के बाद में आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर सबमिट करोगे उसके बाद में ये आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। तो एड्रेस वेरिफिकेशन कंप्लीटेड। तो इस तरह से आप अपना एडसेंस वेरिफिकेशन कंप्लीट कर सकते हो। I hope.
So guys, ये था पूरा कंप्लीट प्रोसेस जिसके अंदर हमने आपको अपना जो एडसेंस अकाउंट है उसको वेरीफाई करना बताया, जो आपका एडसेंस पिन था उसको एंटर करना बताया। I hope आपको ये वीडियो डेफिनेटली पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, because आपको ऐसे ही टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोज़ देखने को मिलते रहेंगे।